Hello everyone, this is Manmohan Tiwari and you're watching वो चैनल financialpandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। आज है संडे और संडे के दिन कमेंट बॉक्स से कुछ एक क्वेरी मैं आप लोग के लिए लेके आता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और जो मोस्टली क्वेरी सेम होते हैं, it means कि बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, वो आपके सामने लेके आता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, तो अभी स्टार्ट करें। चलिए सबसे फर्स्ट क्वेरी लेते हैं। यहाँ पे सबसे फर्स्ट क्वेरी है सुभाषिस जी का। ये पूछ रहे हैं अभी लमसम कौन से फंड में कर सकता हूँ 1 लाख। देखिए सुभाषिस जी, अभी अगर मैं मार्केट की बात करूँ, सबसे पहले अगर निफ्टी और सेंसेक्स की बात करूँ तो बहुत ही हाई लेवल पर ट्रेड हो रहा है। It means कि मार्केट बहुत महंगा है। अब मार्केट जब महंगा है तो अगर आप डायरेक्ट लमसम में इन्वेस्ट करोगे, it means कि डायरेक्ट लमसम के थ्रू किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करोगे तो यहाँ पे चांसेस सबसे ज़्यादा गिरावट के हैं, चांसेस सबसे ज़्यादा गिरावट के हैं, तो आपका पैसा नुकसान में जा सकता है। तो इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund में अभी गिरावट हो सकता है अगर मार्केट में गिरावट हो। यहाँ पे 20 से 30% चांस है कि मार्केट यहाँ से अपवर्ड ट्रेंड करे, लेकिन 70%, 60 से 70% का चांस ये है कि मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड करे। तो कुल मिला के हमें थोड़ा सा बच के रहना है, हमारा पैसा है तो थोड़ा सा सुरक्षित रखना है। यहाँ पे मैं आपको दो राय दूंगा। अगर आप लो रिस्क टेकर हो, अगर आप लो रिस्क टेकर हो तो यहाँ पे पैसा आप डेप्ट फंड में लगाएं। जो ये 1 लाख रुपए है आपका, आप डेप्ट फंड में लगाएं। अगर एक आप हाई रिस्क टेकर हो और अगर आप रिस्क यहाँ से ले सकते हो तो मैं आपको यही राय दूंगा कि आप मिड कैप में पैसा यहाँ लगा सकते हो। कोई भी मिड कैप, एक अच्छा मिड कैप का सिलेक्शन करके और उसमें पैसा लगा सकते हो। लेकिन ये 1 लाख रुपए एक बार में आपको मिड कैप में नहीं लगाने हैं, आपको यहाँ थोड़ा सा थोड़ा इंस्टॉलमेंट में लगाना है। कहने का मतलब 1 लाख रुपए को आप 3 से 4 पार्ट में डिवाइड कर दें और जैसे जैसे गिरावट हो कुछ ना कुछ लगाते रहें, जैसे जैसे गिरावट हो कुछ ना कुछ लगाते रहें। कुल मिला के मैं इक्विटी ओरिएंटेड mutual fund पे अभी फोकस करने के लिए नहीं बोलूँगा अगर आप as a lump sum investment करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप हाई रिस्क टेकर हो तो यहाँ पे मैं आपको राय दूंगा मिड कैप में जा सकते हो और थोड़ा सा कम रिस्क अगर ले सकते हो तो मल्टी कैप पे फोकस कर सकते हो। लेकिन अगर लो रिस्क टेकर हो तो यहाँ डेप्ट फंड एक बहुत अच्छा सोल्यूशन है इस टाइम के लिए अगर आप लमसम करना चाहते हो तो। सुभाषिस जी, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। मेहनत का कमाई है, एग्जैक्टली आप जो कमाते हो इतने मेहनत करके कमाते हो तो हमारी जिम्मेदारी भी बनती है कि उस पैसे को कितना सुरक्षित रख सके। हमें रिटर्न ही नहीं पाना है, हमें रिटर्न पाने के लिए कितना जोखिम ले सकते हैं ये भी एनालिसिस करना है। और वाकई में इस टाइम जो मार्केट है वो बहुत ही हाई ट्रेंड पे है, तो इसलिए आपको मैं यही राय दूंगा कि आप पूरा अपने रिस्क को भी एनालाइज कर लें और उसके बाद कोई डिसीजन लें। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेरी की तरफ। अगला क्वेरी यहाँ पे दिनेश गर्ग जी है। ये क्वेरी नहीं है कि एडवाइस कर रहे हैं कि mutual fund अब बकवास इन्वेस्टमेंट है। 3 साल में मुझे SBI में 0.25 का रिटर्न मिला है, यूनियन स्मॉल कैप में नेगेटिव रिटर्न मिला है। So please don't invest in mutual fund. Dinesh ji exactly mutual fund बहुत ही बकवास इन्वेस्टमेंट है। कैसे बकवास इन्वेस्टमेंट है? क्योंकि अगर आप सही mutual fund का सिलेक्शन नहीं करोगे ना तो आपके लिए तो बकवास इन्वेस्टमेंट है। देखो जितने भी व्यूअर्स हैं जो भी वीडियो देख रहे हैं, मैं उनकी राय जानना चाहता हूँ, क्या आप mutual fund से अर्न कर रहे हो? क्या आपको यहाँ पे आपको रिटर्न दिख रहा है, आपके पोर्टफोलियो में ग्रीन या मुनाफा दिख रहा है तो ज़रूर बताएं। क्योंकि देखो यहाँ पे दिनेश जी का जो परसेप्शन है, जो पॉइंट ऑफ व्यू है स्पेशली mutual fund को लेके, ये 100% गलत है। क्योंकि दिनेश जी कई ऐसे mutual fund का सिलेक्शन किए हैं, कई ऐसे mutual fund में पैसा लगाए हैं जिसमें नुकसान काफ़ी ज़्यादा हुआ है और इसलिए इनका परसेप्शन उसके अकॉर्डिंग तैयार हो गया है। देखो मैं हर व्यूअर्स को राय दूंगा और दिनेश जी आप भी समझना, देखो अगर आप जब भी mutual fund में इन्वेस्ट करो तो आपको रिसर्च करना पड़ेगा। और मान लो जिस समय आप mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हो, एक अच्छा mutual fund है, आपको लग रहा है कि आने वाले टाइम में फ्यूचर में अच्छा रिस्पॉन्स देगा, आपने पैसा लगा दिया, 2 साल अच्छा रिस्पॉन्स दिया, 3 साल अच्छा रिस्पॉन्स दिया, चौथे साल में उसका रिस्पॉन्स और उसका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही नेगेटिव दिखने लगा। मैं आपको राय दूंगा कि हर साल आप थोड़ा सा अपने इन्वेस्टमेंट को ट्रैक करो, रिव्यू करो, रिबैलेंस करो कि वाकई में जिस mutual fund में मैं अभी बना हूँ वो कितना सुरक्षित है, नहीं सुरक्षित है उस फंड से एग्जिट करो, दूसरे mutual fund का सिलेक्शन करो। किसी एक mutual fund में अपने 20 साल के ज़िंदगी में सिर्फ एक mutual fund में डिपेंड नहीं रह सकते हैं। हो सकता है उस 20 साल में उसका परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब हो, तो उस समय उस mutual fund को छोड़ के कोई अच्छे mutual fund का हम सिलेक्शन कर सकते हैं। कुल मिला के दिनेश जी आप सही mutual fund का सिलेक्शन करें, मैं गारंटी के साथ बोलता हूं आपको रिटर्न मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेरी की तरफ। अगला क्वेरी यहाँ पे है रियल अडा इंडिया का। ये कहते हैं आपका वीडियो देखकर अच्छा लगा कि आप हर किसी का सवाल लेते हैं और बेहतर तरीके से सुलझाते हैं। मेरा भी एक प्रश्न है कि अक्सर देखा जाता है सेंसेक्स और निफ्टी के शानदार प्रदर्शन करने पर भी इक्विटी mutual fund की NAV उस तरह नहीं बढ़ती या बहुत ही धीमी गति से इजाफा होता है, ठीक है, किंतु यदि बाजार में हल्की से भी गिरावट होती है तो तुरंत NAV ज़्यादा कम हो जाती है। क्या फंड मैनेजर कहीं ना कहीं निवेशकों के साथ छलावा नहीं कर रहे हैं? इसी समय मैंने देखा जब सेंसेक्स 40,000 के ऊपर वापस आ गया, किंतु लार्ज कैपिटल मिड कैप का परफॉर्मेंस लगभग सभी हाउसेस में ना के बराबर है। ऐसा क्यों? देखिए रियल अडा इंडिया जी, पहले मैं आपको समझाता हूँ। सेंसेक्स और निफ्टी 50 स्टॉक्स हैं जिसके बेसिस पे उसका कैलकुलेशन होता है। निफ्टी आज पॉजिटिव में है या नेगेटिव में है, इस 50 स्टॉक्स के बेसिस पे ही होता है। और निफ्टी के जो 50 स्टॉक्स है वो क्या है एग्जैक्टली, वो लार्ज कैपिटलाइजेशन के, वो लार्ज कैपिटलाइजेशन के। चलो सेंसेक्स में भी 30 स्टॉक्स है, उसके बेसिस पे उसका मेजरमेंट होता है उस इंडेक्स का कि एग्जैक्टली उसका मूवमेंट क्या है, यहाँ पे पॉजिटिव है या नेगेटिव है।
अब आप ये समझ गए। तो अगर मान लो उस 50 निफ्टी के 50 स्टॉक्स में से कोई एक ऐसा स्टॉक्स है जिसका मूवमेंट काफ़ी तेज़ है तो निफ्टी में हमें इजाफा देखने को मिल रहा है। लेकिन कोई एक ऐसा स्टॉक्स है जो निफ्टी के अंदर नहीं है लेकिन वो दिन रात बढ़ता ही जा रहा है, तो निफ्टी पे और सेंसेक्स में कुछ असर देखने को नहीं मिलेगा। अब हम थोड़ा mutual fund में शिफ्ट होते हैं, mutual fund को समझते हैं। mutual fund में जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसके पोर्टफोलियो में बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं। अगर उस स्टॉक्स का मूवमेंट अच्छा देखने को मिलेगा तो एनएवी के प्राइस में भी तेज़ी देखने को मिलेगा। अगर वैसे स्टॉक्स में मूवमेंट नहीं होगा, मोमेंटम अच्छा नहीं होगा, पॉजिटिव मोमेंटम नहीं होगा, तो उस mutual fund के एनएवी के प्राइस में भी कुछ अच्छा रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलेगा। अब आपका ये क्वेरी है कि जब मार्केट गिरता है तो सबसे ज़्यादा क्यों गिरना स्टार्ट हो जाता है, एनएवी में गिरावट क्यों होता है? कई बार जब मार्केट में गिरावट होता है तो बड़े बड़े इन्वेस्टर कर लो या रिटेल इन्वेस्टर कर लो, वो बिकवाली ज़्यादा करने लगते हैं। जिस स्टॉक्स पे भी फोकस करते हैं उस पर बिकवाली ज़्यादा करने लगते हैं और ज़्यादा बिकवाली से कई बार दूसरे स्टॉक्स में भी गिरावट देखने को मिलता है। और इसके चलते जब मार्केट बहुत ज़्यादा ब्रेक होता है तो बहुत ऐसे स्टॉक्स हैं जो मार्केट के साथ चलते हैं, एग्जैक्टली जो निफ्टी और सेंसेक्स के साथ चलते हैं। अब जब निफ्टी और सेंसेक्स के साथ चलते हैं तो वैसे स्टॉक्स मिड कैप और स्मॉल कैप में भी पाए जाते हैं। जो मिड कैप और स्मॉल कैप के mutual fund है, जो लार्ज कैप के mutual fund है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिलता है। लेकिन जब मार्केट तेज़ी होता है, एग्जैक्टली जब मार्केट बढ़ता है तो मार्केट में जो बढ़ोतरी देखा जाता है कुछ एक स्टॉक के चलते देखा जाता है। तो जो कुछ एक स्टॉक्स होते हैं वो कुछ एक mutual fund में ही होते हैं, जिसके चलते उनके एनएवी के प्राइस में थोड़ा सा अपवर्ड ट्रेंड देखा जाता है और किसी भी mutual fund में अपवर्ड ट्रेंड नहीं देखा जाता है, मतलब तेज़ी नहीं देखा जाता है। कुल मिला के मैं आपको बताऊं तो mutual fund के पोर्टफोलियो में जो स्टॉक्स होते हैं उसका जैसा मूवमेंट होगा एनएवी के प्राइस में भी वैसा मूवमेंट देखा जाएगा। तो ये फंड मैनेजर के हाथ में नहीं होता है, फंड मैनेजर के हाथ में नहीं होता कि किसी mutual fund के एनएवी के प्राइस को वो अपने अकॉर्डिंग चेंज कर दे। मार्केट का जैसा मूवमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग उसके एनएवी के प्राइस का चेंजेस होगा। अगला क्वेरी यहाँ पे अरुण सिंह जी का है, ये पूछ रहे हैं सर SBI small cap में लमसम बंद है तो हम डेप्ट फंड से स्विच के जरिए स्मॉल कैप में पैसा लगा सकते हैं क्या, प्लीज़ सजेस्ट। देखो सबसे पहले हम स्विच का मतलब समझते हैं। देखो यहाँ स्विच का नाम दिया जाए इसका ये मतलब नहीं है कि आपका पैसा ऑटोमेटिक दूसरे mutual fund में ट्रांसफ़र हो गया। इसके पूरे प्रोसेस को समझते हैं। आपने एक mutual fund में इन्वेस्ट किया, अब उस mutual fund से दूसरे mutual fund में आप स्विच करना चाहते हो तो वहाँ पे आपका पूरा यूनिट रिडीम हो जाता है। It means कि अगर आपका 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है तो वहाँ रिडीम होके आपके 1 लाख रुपए उस दूसरे mutual fund में इन्वेस्ट हो जाते हैं। तो यहाँ रिडीम होता है और यहाँ दूसरे mutual fund में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट होता है, तो एक न्यू इन्वेस्टमेंट काउंट होता है। तो मान लो अगर आप किसी डेप्ट mutual fund से पूरा रिडीम करके जितने यूनिट है आप उसको रिडीम कर देते हो तो आपके अकाउंट में जो भी पैसा होगा वो lump-sum investment होगा, एग्जैक्टली lump-sum investment होगा जो न्यू mutual fund है।
अब SBI small cap fund में अभी lump-sum investment को स्टॉप कर दिया गया है, एग्जैक्टली ऑप्शन नहीं है, तो कैसे इन्वेस्टमेंट होगा? ये इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं हुआ। हाँ, एग्जैक्टली आप SBI small cap में आप SIP start कर सकते हो, लेकिन lump-sum investment अभी नहीं कर सकते हो। लेकिन अरुण जी, अगर आप सोच रहे हो कि हाँ एग्जैक्टली आपको एक स्मॉल कैप फंड चाहिए और इससे रिलेटेड भी कोई एक ऐसा सब्सटीट्यूट मिल जाए जिसमें मैं लमसम कर सकूँ, तो मैं आपको एक दो फंड का यहाँ राय दे सकता हूँ कि आप DSP small cap के साथ जा सकते हो, आप एक्सिस स्मॉल कैप के साथ जा सकते हैं, आप इन्वेस्को इंडिया स्मॉल कैप के साथ जा सकते हैं। लेकिन अपने रिस्क को पहले ज़रूर रिसर्च कर लें कि क्या आपका जो रिस्क है ऐसे mutual funds के लिए सूटेबल है कि नहीं। हाँ, जैसे आप पूछ रहे हो कि स्मॉल कैप में ही इन्वेस्ट करना है लेकिन SBI small cap में करना है लमसम में, तो अभी तो ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसका सब्सटीट्यूट्स एंड अल्टरनेटिव्स हैं हमारे पास जिसमें आपको सबसे ज़्यादा भी रिटर्न मिल सकता है। तो अरुण जी, आप समझ गए होंगे एग्जैक्टली मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखो, कई बार कई ऐसे इन्वेस्टर हैं जो हमेशा धोखा खाते हैं, जो हमेशा उनको mutual fund में नेगेटिव रिटर्न देखने को मिलता है और उसके चलते उनका परसेप्शन अलग हो जाता है इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट को लेके। और ऐसे जो इन्वेस्टर हैं वो हमेशा ट्रेडिशनल प्रोडक्ट पे ज़्यादा फोकस करते हैं। अगर आप सही रिसर्च और सही स्ट्रैटेजी से mutual fund में इन्वेस्ट करोगे तो आपको कभी नुकसान नहीं होगा। ऑल ओवर पोर्टफोलियो में आपको हमेशा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा और कभी नेगेटिव हुआ भी तो आने वाले टाइम में उसको आप कवर कर लोगे। तो देखो, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके माइंड में कोई क्वेरी हो, बेझिझक कमेंट बॉक्स में आए, क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में मैं बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।